So hi everyone welcome back to our new video और आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है expected marks versus percentile versus rank for JEE Mains 2023 के लिए क्या होने वाली है। इस वीडियो में मैं डिटेल्ड में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपके साथ में प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स शेयर करने वाला हूँ 2022 के कि क्या मार्क्स वर्सेस Percentile रहा था, और फिर मैं अपनी एक्सपेक्टेड बताने वाला हूँ कि 2023 के अंदर क्या marks versus percentile versus rank रहने वाला है। एंड उसी के साथ साथ हम ये भी देखने वाले हैं कि क्या इस साल कंपटीशन बढ़ने वाला है जेईई मेंस के अंदर, और बढ़ने वाला है तो कितना बढ़ने वाला है, कितने मार्क्स से बढ़ने वाला है, या फिर सेम रहने वाला है जो 2022 के अंदर था। तो इन सारी चीजों पे हम डिस्कस करने वाले, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले, बिल्कुल स्किप मत करना। चाहो तो यार आप इसे 1.5x पे वॉच कर सकते हो, बट स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें शेयर करने वाला हूं। एंड गाइस प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और जो भी लोग इस चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। बहुत सारे स्टूडेंट्स वीडियो देख लेते हैं बट चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दो। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक थोड़ी सी नजर हम कंपटीशन पे डालते हैं कि क्या मैंने चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिए हैं। सबसे पहले देखते हैं यार जो मैं प्रेडिक्ट करता हूं मेरे अकॉर्डिंग क्या होने वाला है। JEE Main 2023 के अंदर 2021 से तो कम कंपटीशन रहने वाला है, क्योंकि यार 2021 के अंदर बहुत ज़्यादा रैंडमनेस थी, प्लस चार अटेम्प्ट्स थे, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था और पेपर्स भी काफ़ी लेट लेट हुए थे, तो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल गया था प्रिपरेशन के लिए और पेपर भी बहुत आसान थे। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए 2020 तो एकदम 2021 के अंदर तो एकदम नेक्स्ट लेवल कंपटीशन था। तो इतना तो डेफिनेटली श्योर है कि 2023 के अंदर 2021 से बहुत कम कंपटीशन रहने वाला है। सेकंड इज 2022 से थोड़ा बढ़ जाएगा। देखो कहीं ना कहीं मेरे अकॉर्डिंग 2023 22 का सेम रहने वाला है, बस थोड़ा बढ़ने के चांसेस इसलिए क्योंकि यार पिछले 2-3 साल से ना कोविड का पैंडेमिक चल रहा था, जिसकी वजह से बहुत सारे ड्रॉपर स्टूडेंट्स 2023 के लिए अटेम्प्ट देंगे, तो उस वजह से थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ने वाला है। तो ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। Second is JEE 2022 numerical question, जो मैं अभी बोल रहा था कि नेगेटिव मार्किंग आ गई। आपने देखा होगा 2022 के अंदर सडनली बहुत सारे स्कोर्स डाउन हो गए थे, लाइक 170, 180 पे 99 Percentile बन रहा था। वहीं पे हम प्रीवियस ईयर्स की बात करें तो 190, 195, 200 प्लस तक 99 Percentile बनता था। तो one of the most important reason यही था कि 2022 के अंदर नेगेटिव मार्किंग आ गई थी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के अंदर, जिससे 10 से 20 मार्क्स का फर्क पड़ गया था। Third important point is number of students. जैसे मैंने अभी बताया कि ड्रॉपर्स थोड़े स्टूडेंट्स बढ़ जाएंगे तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं थोड़ा बहुत कंपटीशन बढ़ जाए 10-5 नंबर का। फोर्थ कंक्लूजन क्या निकल के आता है, ज्यादा डरने की बात नहीं है। आप कितने भी वीडियोस वगैरह देख लो, कहीं ना कहीं कंपटीशन 2022 जैसा ही रहने वाला है। जितने मार्क्स वर्सेस रैंक आपका 2022 का था, कहीं ना कहीं उसी के अकॉर्डिंग आपका। So let's move to the JEE Mains 2022 marks versus Percentile, क्या रेशियो रहा था। तो यार ये मैंने एक ऑफिशियल साइट से, वेबसाइट से उठाई है ये टेबल, तो ये आप इस पे 100% बिलीव कर सकते हो। जितने भी JEE 2022 वाले एस्पिरेंट्स हैं प्लीज एक बार चेक करके कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना कि ये सही है या नहीं। मेरे अकॉर्डिंग या मैंने यार जितने भी रिसर्च किया है one of the best table है।
जिससे आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। तो JEE Main 2022 का एनालिसिस कहता है 100 Percentile के लिए आपको यार 280 से 300 के बीच में मार्क्स लाने ही होंगे, तभी आपकी 100 Percentile आएगी। अब आप जैसे देख सकते हो यह सारी टेबल की मैं आपको पीडीएफ बना के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, तो टेंशन ना लो। और आप देख सकते हो 99 परसेंट, 99.99 Percentile के लिए आपको 270 टू 280 मार्क्स तक चाहिए होंगे। फिर अगर हम बात करें 99 Percentile की, तो आपको कहीं ना कहीं 2022 के अंदर यार 151 टू 160 मार्क्स, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, मतलब इसमें प्लस 10 मार्क्स ज़रूर कर लेना कि 10 नंबर बढ़ा के, तो आपको 99 Percentile आपकी 170 से 175 पे भी आ गई थी। यार ये एक एवरेज स्कोर है। अब हो सकता है कोई शिफ्ट बहुत ज़्यादा टफ हो, कोई शिफ्ट बहुत ज़्यादा ईजी हो। टफ वाली तो यार ऐसा था कि आपका 151 पे भी 99 Percentile बन गया था, और जो बहुत ज़्यादा इजी शिफ्ट थी उसके अंदर 170, 180 तक, 190 तक भी 99 गया था। तो आप 10-5 नंबर ऊपर नीचे ऐड ज़रूर कर सकते हो। तो ये सारी लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जैसा कि आप देख सकते हो। अगर हम Rank की बात करें तो ये Rank की लिस्ट है JEE Main 2022 marks percentile versus rank। अब यार ये सारी टेबल को मैं वन बाय वन डिस्कस करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, वैसे ही आपके पास काफ़ी कम टाइम है, तो मैं इसे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। थोड़ा सा देख लेते हैं, 100 Percentile पे आपकी 1 से 20 तक Rank आती है। अगर हम 99.5 की बात करें तो कहीं ना कहीं आपकी 5000 से 3800 के बीच में Rank बनती है। वहीं पे अगर हम आप बहुत सारे स्टूडेंट्स का टारगेट होता है कि भैया बस 99 Percentile लाना है, आपकी 99 Percentile पे 10,000 के आसपास Rank बनती है। हो सकता है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ जाए तो 12,000 तक भी चली जाए, बट 99 Percentile के लिए 10,000 तक आपकी Rank बनती है और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। तो गाइस बिफोर मूविंग अहेड, आप सभी को यार इस टाइम पे Mock Test देने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आप Mock Test नहीं देते हो तो आपको आइडिया नहीं लगता कि आपकी प्रिपरेशन एक सही डायरेक्शन में जा रही है नहीं जा रही है। तो उसके लिए मेरे पास है Oswaal Books की तरफ से JEE Main Mock Test। इसमें आपको 15 सैंपल पेपर्स मिल जाती हैं with JEE Mains previous year solved papers. So guys let's look into this book. सबसे पहले एंड इंपॉर्टेंट थिंग is कि आपको इसके अंदर ट्रेंड एनालिसिस मिल जाते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों सब्जेक्ट्स के लिए। JEE Mains 2019 से 2022 तक के चैप्टर वाइज ट्रेंड एनालिसिस मिल जाते हैं, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक। And another important thing is कि आपको इसके अंदर JEE Mains के प्रीवियस ईयर सॉल्व्ड पेपर्स मिल जाते हैं। जैसे आप देख रहे हो 2022 का 29 जून शिफ्ट 1 का ये पेपर है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों सब्जेक्ट्स का। आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, as a Mock Test attempt कर सकते हैं और इसके आपको इन डिटेल सोल्यूशंस भी मिल जाते हैं। और थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग is आपको इसके अंदर माइंड मैप्स मिल जाते हैं, जिससे कि आप अपना रिवीजन बहुत फास्ट कर सकते हो सारे चैप्टर्स का। एंड यार आपको केमिस्ट्री के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो याद नहीं होती है, उसके लिए हमें चाहिए होते हैं निमोनिक्स जो इस बुक के अंदर दिए हुए हैं, जिससे कि आप इजीली मैक्सिमम चीज़ों को याद कर सको। And guys most important point is आपको इसके अंदर 15 सैंपल पेपर्स मिल जाते हैं JEE Mains के, जिसे आप सॉल्व कर सकते हो। So guys if you are interested to buy this book, link is in the description, please check out. Now let's move to the most important and interesting part, JEE Mains 2023 के लिए Percentile वर्सेस मार्क्स क्या रहने वाला है कि भैया हम प्रिपरेशन तो कर रहे हैं पर हम क्या टारगेट स्कोर रखें, क्या टारगेटेड Percentile रखें, वो सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी इस डेटा से जो आप एक्सपेक्ट करते हो जेईई 2023 के अंदर ये सारा डेटा रहने वाला है। जैसे यार आप देख सकते हो 280 प्लस नंबर आपको लाने होंगे अगर आप टारगेट कर रहे हो 100 Percentile का। अगर आप 99.9 Percentile का टारगेट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको 250 नंबर तक लाने होंगे। अब इसमें आप यार प्लस माइनस टेन ज़रूर कर लेना। अगर आपकी शिफ्ट का पेपर इजी आ जाता है तो यार आप मान के चलो प्लस टेन मार्क्स इसमें ऐड करके चलना। अगर आपकी शिफ्ट का पेपर टफ आ जाता है तो इसी में से आप माइनस टेन मार्क्स कर लेना, तो सेम Percentile पे इतने मार्क्स आएंगे। लाइक जैसे मान के चलते हैं 99.9 Percentile, अगर आपकी शिफ्ट का पेपर इजी है तो आपके 260 पे 99.9 Percentile बनेगी। I hope आप समझ गए होंगे। तो 99.8 Percentile के लिए आपको 245 नंबर चाहिए होंगे, 99.7 के लिए 224, 220 प्लस स्कोर करना होगा, 99.6 के लिए 215, 99.5 के लिए 210। अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे कि मुझे 99.5 प्लस टारगेट कर रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आप मान के चलो आपको 210 से 215 प्लस मार्क्स लाने होंगे JEE Mains 2023 first attempt के अंदर। वहीं पे अगर 99.4 के लिए 205, 99.3 के लिए 201, 99.2 के लिए 195, 99.1 के लिए 192, 99 Percentile जिसके लिए यार मैक्सिमम स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं कि कैसे भी करके बस 99 Percentile आ जाए, उससे प्लस आ जाए। तो देखो सबसे पहले तो यार आपको कहीं ना कहीं टारगेट करना होगा 190 मार्क्स तक। अब जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था, अगर आपकी शिफ्ट का पेपर टफ आता है तो आपको 180, 170 पे भी 99 Percentile बन जाएगा। वहीं पे अगर आपकी शिफ्ट का पेपर इजी आता है तो आपको कहीं ना कहीं 195, 200 नंबर तक भी 99 Percentile बनेगा। और अगर, अगर हम Rank की बात करें तो कहीं ना कहीं आपकी Rank 8000 से 12000 के बीच में आती है। 99 Percentile पे 8000 से 12000 तक के बीच में आपकी Rank आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ें आप थोड़ा ध्यान रखना। अब आते हैं 98 Percentile 160 नंबर पे, 97 Percentile 143। बहुत सारे स्टूडेंट्स का टारगेट होगा यार कैसे ही 150 नंबर लाके मैं 97 98 Percentile पे पहुंच जाऊं। तो देखो यार, देखो आपके 128 नंबर भी ले आते हो, जो कि 300 में से 128 नंबर लाना ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अगर आप थोड़ी सी स्ट्रेटेजी वाइज प्रैक्टिस और तैयारी कर लो तो आपकी 96 Percentile बन जाती है। वहीं पे यार 117 नंबर पे आपकी 95 Percentile तक बन, बन जाती है। 109 नंबर पे 94 Percentile, सिर्फ 99 मार्क्स पे 93 Percentile तक बन जाती है। 92 Percentile के आपको 90 नंबर लाने होंगे।
91 Percentile के लिए आपको 86 मार्क्स लाने होंगे। 90 Percentile जो आपकी यार मैक्सिमम टाइम कट ऑफ जाती है, कट ऑफ यार कहीं ना कहीं यहीं जाती है 80 मार्क्स तक, 75 से 80 मार्क्स तक आपकी कट ऑफ जाती है। 75 से 80 मार्क्स ले आते हो तो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ जाती है, तो आपकी 90, 90 Percentile पे कट ऑफ जाती है। 85 Percentile के लिए आपको 70 मार्क्स लाने होंगे, 80 Percentile के लिए आपको 62 मार्क्स लाने होंगे। अब यार ये 85 और 80 Percentile इसलिए डाल दिया, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कैटेगरी के होते हैं, तो कैटेगरी की कट ऑफ ऐसे जाती है 70, 30, 40, एस सी एस टी के लिए 30, 40 भी जाती है, ओबीसी के लिए 75 तक जाती है, 70 Percentile तक। तो उसके लिए मैंने नीचे डाल दिया कि कितने मार्क्स लाने हैं। अब देखो यार बहुत सारे स्टूडेंट्स 95 Percentile टारगेट करते हैं। 95 Percentile मतलब आपको कहीं ना कहीं 120 नंबर के आसपास लाने होंगे। अगर आप 120 नंबर ले आते हो तो आपकी 99 Percentile आ जाती है फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर। तो ज़्यादा टफ नहीं है और यही एनालिसिस रहने वाला है, यही मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें होंगी। और आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना जो भी लोग इस चैनल पर नहीं है। प्लस अभी आपको कमेंट करना होगा, अभी आपको मार्क्स वर्सेस Percentile पता चल गया है, अभी आप कमेंट करके बताओ मुझे कि आपका JEE Mains के अंदर क्या टारगेटेड स्कोर है, कौन सा आपका ड्रीम कॉलेज है। अगर आप ये सारी चीज़ें टाइप करते हो और लिखते हो तभी आपको कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ यार एक्चुअल में ये सारी चीज़ें मुझे अचीव करनी है। And finally all the very best to all the students. And आपको कोई भी डाउट या क्वेरी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, प्लस मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और जो भी आपके डाउट है मुझे डीएम करके पूछ सकते हो। मैं मैक्सिमम स्टूडेंट्स का रिप्लाई कर देता हूं अगर आपके जेन्युइन डाउट्स हैं। So thank you so much for watching this video, bye.